एक और विशे जो काफी समवेदनशील है मगर उस पर बहुत चर्चा नहीं होती है वह है अनौपचारिक रिष्टे जो इस सुन्दर उम्र में होते हैं जिसमें हम हैं अपने बारे में थोड़ी अच्छी बाते कहनी थी आजकर लोग शारिरिक संबंद बनाते हैं लेकिन इन रिष्टों में जादा भावना ही नहीं होती हम इस विशे पर आपकी राए जानना चाते हैं अगर लोग अपनी मर्जी से ऐसे रिष्टे बनाते हैं तो क्या ही सही है या ये क्या है दिखिए अभी क्या आपको याद है कि दस पीड़ी पहले आपकी दादी की दादी की दादी की दादी कैसी दिखती थी नहीं मगर उनकी नाक अभी आपके चेहरे पर मौझूद है आपके शरीर को याद है हाँ या ना आपके शरीर को लाखों साल पहले आपके पूर्वजों की त्वचा का रंग भी याद है, अभी तक वो भूला नहीं है तो जिसे आप मेरा शरीर कह रहे हैं, वो यादों का एक बहुत बड़ा संग्र है, है न? आपके दिमाग में मौझूद यादाश्ट बहुत कम है आपके शरीर में मौझूद यादाश्ट, उसमें क्रमिक विकास की यादे हैं, जैनिटिक यादे हैं, कर्म की यादे हैं, व्यक्त और अव्यक्त स्तर की यादे हैं, धेर सारी यादे हैं आपको लगता है कि अभी आपको चलना आता है लेकिन ऐसा सिर्फ इसलिए है क्योंकि आपके शरीर ने वो यादास्त बनाई है अगर आपका शरीर उसे भूल जाए तो आप चल नहीं पाएंगे इतनी यादें आप जो छोटी से छोटी चीज करते हैं आप जानते हैं कि क्या खाना है क्या ने खाना है उसे मूँ में डालना है कान में नहीं ये सुनने में अजीब लगता है लेकिन आप यादों के कारण ही जानते हैं तो आपका शरीर धेर सारी यादों का भंडार है और वो हर समय यादें इकठी करते रहता है अगर आप यहां से यहां तक चले तो पचास अलग-अलग तरह की हलकी महके होंगे हो सकता है कि आप उस पर ध्यान न दें मगर शरीर उसे इकठा भी करता है और पहचानता भी है वो लगतार पहचानता रहता है इसलिए आप जानते हैं कि सुगंद क्या है, दुरगंद क्या है, ये इसकी गंद है आप आवाज, गंद वेगर के अलग-अलग पहलूओं को पहचानते हैं क्योंकि ये प्रक्रिया लगतार चलती रहती है अप जागरुकता के साथ अपनी शारेरी की आदास्त बना सकते हैं या बस धेर सारी आदास्त अंदर लेकर धेर सारी शारेरी कुलजन से गुजर सकते हैं तो जहां कहीं भी प्रभाव होता है मुझे पता नहीं कि आपकी पीड़ी में लोग अभी ये चीज़ें जानते हैं या नहीं मगर अभी बैंगलोर में ऐसे लोग मिलेंगे जिनने अगर आप नमक देनी की कोशिश करेंगे तो वे उसे नहीं लेंगे, वो कहेंगे वहां रख दीजे अगर आप उन्हें तिल देने की कोशिश करें तो वो कहेंगे उसे वहां रख दीजे क्योंकि उन्होंने कई पदार्थों की पहचान कर ली है जो आसानी से आपकी यादाष्ट को लेकर मुझ तक पहुचा सकते हैं अगर मैं वो चीज ले लूँ मुझे वो यादाष्ट नहीं चाहिए यही वज़े है कि आम तौर पर इस संस्क्रीती में एक दूसरे को छूना, हाथ मिलाना ऐसी चीजों से परहेज किया जाता है हम अपनी ही दोनों हतेलिया मिला कर नमस्कार करते हैं क्योंकि हम यादाष्ट नहीं कठी करना चाहते क्योंकि अगर मैं इसे बस छूता हूँ तो ये इसे भी याद रखता है आप अपने चार दोस्तों के साथ इसे आजमा कर देखें आप उनके हाथों को छूएं याद रखने की कोशिश ना करें हर दिन बस उनके हाथ छूएं और भूल जाएं कल अगर वो आकर आपको छूता है आप जानते हैं कि ये उसका हाथ है है न तो शरीर याद रखता है ये दिमाग में नहीं है शरीर की यादाष्ट होती है इसे रुनानू बंद कहते हैं जब यौन संबंद बनते हैं या ऐसी कोई अंतरंगता होती है जिसमें विचार, भावनाएं और शरीर शामिल हो तो आपके शरीर में जो यादाष्ट रह जाती है वो बहुत बड़ी मात्रा में होती है इसलिए कहा गया है कि आपको इसे जितना हो सके उतना सरल रखना चाहिए तो सवाल नैतिकता का नहीं है सवाल ये है कि आप अपने जीवन में अपने साथ क्या करना चाहते है अगर आप इस तरह जीना चाहते हैं कि आपके जीवन में आपकी भीतरी बुद्धी सबसे प्रबल चीज हो आपका बहुत तिक शरीर नहीं, तो आपको शरीर की यादाश्ट को जितना हो सके, उतना सरल रखना चाहिए। तो आप खुद को क्या बनाना चाहते हैं? आप खुद को एक सेक्श्वल सुपरनोवा बनाना चाहते हैं? कुछ लोगों का ऐसा इरादा हो सकता है, ये उनके उपर है, मगर आप अपने जीवन के साथ क्या करना चाहते हैं? ये आपको तै करना होगा. अगर आपने ये तै किया है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप अंजाने में भारी मात्रा में यादे ना इकटी करें. क्योंकि बाद में आप देखेंगे कि आपके लिए शान्त और खुश रहना बहुत मुश्किल होगा. चाहे कुछ भी अच्छा हो रहा हो, क्योंकि शरीर में उल्जन भरी यादे मौजूद हैं, जब इसी प्रकृती का कुछ और आता है, तो शरीर में उल्जन भरी उथल- होने लगती है, शायद आपके दिमाग में ये ना है, ये सिर्फ शारीरिक रूप से होता रहेगा, तो ये चुनाव आपको करना है, ये नैतिकता का सवाल नहीं है, ये सवाल है समझदारी से जीने का.